सो हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome back to our YouTube channel और मैं आ गई हूँ अपने एक न्यू वीडियो के साथ और मैंने अपने फेस को करना शुरू कर दिया है मॉइस्चराइज़ और ये कर रही हूँ मैं बेबी लोशन से जॉनसन्स बेबी लोशन। तो चलें makeup को स्टार्ट कर लेते हैं और सबसे पहले ये मेरा फाइनल जो है वो ट्रेलर देख लें makeup का कि मैंने किस तरह से makeup जो है वो लुक क्रिएट किया है और बिल्कुल ही रेड बोल्ड लिप्स के साथ। I think आपको makeup ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। मॉइस्चराइज़ हमने कर लिया अपने फेस को क्योंकि विंटर का वेदर है तो मॉइस्चराइज़ करना लाजमी है। और अब हम जो है वो अपनी आईब्रो की तरफ आ गए हैं। आईब्रो के बाद जो है मैंने अपनी आई बेस को क्रायोलन नंबर थर्टी सिक्स बेस से जो है मैंने उसको फिक्स किया है टीवी पेंट स्टिक। और उसके बाद जो है मैंने स्मॉल क्वान्टिटी में अपने ब्रश से थोड़ा सा कंसीलर लिया है अपनी आईब्रो को जो बोन होती है उसकी हाईलाइट करने के लिए उसको, क्योंकि जब तक आपकी आईब्रो की ब्रो बोन जो होती है वो हाईलाइट नहीं होगी तब तक makeup जो है वो अच्छा नहीं लगता। फिर थोड़ा सा मैं ब्यूटी ब्लेंडर से इसको टैप कर लूँगी। चैनल पर अगर नहीं हुआ तो सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियो को लाजमी शेयर करें। ओके then अब आ जाएंगे हम अपने आई शेडो पैलेट पर। ये उर्बन की मेरे पास chocolate smoky eye shadow palette है और ये मैं काफ़ी कम यूज़ करती हूँ, तो मैंने काफ़ी दिन के बाद जो है ये मैंने आई शेडो मैंने सोचा आज इसमें से कोई थोड़ा सा makeup क्रिएट करते हैं आई makeup लुक। और इसमें से जस्ट मैं सिर्फ टू शेड्स लूँगी। एक ये ब्राउन शेड आपको जो है सबसे ऊपर कॉर्नर पे नज़र आ रहा है, ठीक है, और इसके अंदर से एक गोल्ड शेड लेंगे। तो गोल्ड शेड अभी हमने डिसाइड नहीं किया कौन सा लेना है, वैसे देखते हैं इनमें से कौन सा करते हैं। तो चलिए अब हमने स्टार्ट कर लिया है अपना आई makeup और मैंने ब्रश लिया है और ये मैट फॉर्म में लाइट ब्राउन कलर है जो मैं अपनी क्रीज के ऊपर जो है वो अपनी आई की ब्लेंड कर रही हूँ। अच्छी तरह से ब्लेंड करेंगे और उसके बाद मैंने बिग वाला आई शेडो ब्लेंड का जो ब्रश होता है वो लिया है, उससे मैंने इसी आई शेडो को जो है वो राउंड शेप में ब्लेंड कर दिया है। लाइट कवरेज देगा, लाइट कलर है, कोई इसका मसला नहीं है। फिर थोड़ा सा मैंने और शेड लेके अपने आ, बिल्कुल कॉर्नर वाले स्मोकी एरिया जो होता है आउटर का, वहाँ पर मैंने थोड़ा सा ज़्यादा डार्क लगा लिया। फिर मैं फिंगर से ये गोल्ड वाला शेड जो है डल गोल्ड जो है शिमर वाला, ये मैं अप्लाई करूँगी। ये देखें, ये हमने अपनी आई बॉल के ऊपर अप्लाई करना है इस तरह से, जहाँ तक हमारा ब्लैंक था आई बॉल एरिया और इनर से लेके जो है वो अपने स्मोकी एरिया तक। Then हमने वही वाला ब्राउन शेड लेना है जो हमने क्रीज पर लिया था, इसको मैं अपनी वाटर लाइन पर ब्लेंड करूँगी, ठीक है। ये देखें दोनों आइज़ पर सेम प्रोसेस में करना है। इसके अलावा मैंने अनदर कोई शेड अप्लाई नहीं किया है, जस्ट टू शेड्स हैं ये। और ये पार्टी makeup के तौर पर तौर पर भी ऐसा आप कर सकते हैं। Then हम आ जाएंगे लाइनर की तरफ। अच्छा, ये लिया हमने जेल लाइनर और लेकिन मैं लगा रही हूँ उसको, अप्लाई कर रही हूँ पेन लाइनर से। ये देखिए जल्दी जल्दी लाइनर के बाद हमने आई लैशेज लगानी है। फिर हम आ जाएंगे अपने फाउंडेशन पर। ये जो है बीबी क्रीम है एक तरह की, जो मैं हुदा ब्यूटी की यूज़ करती हूँ, बल्कि हुदा भी नहीं है, हुंचा ब्यूटी कुछ नाम है। Then हम आ जाएंगे अपने फाउंडेशन पर। तो मैंने जस्ट वन ड्रॉप लिया है और मैं इसी को जो है अपने फेस पर जो है वो ब्लेंड करूँगी। बहुत लाइट बेस बनानी है आज मैंने, तो वो बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी में लिया है। फिंगर से थोड़ा आइडिया है कि हाँ मुझे कहाँ पर कितना अप्लाई करना है।
देन ब्यूटी ब्लेंडर लेंगे, ब्यूटी ब्लेंडर से कर लेंगे हम टैप। हमने अपने फेस को किया हुआ है मॉइस्चराइज और बहुत अच्छे से ये ब्लेंड हो गया है। नेक पर भी चाहे तो लगा ले, बट मैंने लगाया नहीं था। और कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई करूँगी। देन थोड़ा सा मैंने अपनी ब्रो बोन को हाईलाइट किया है। आपके पास कोई सा भी हाइलाइटर हो आप यूज़ कर सकते हैं। चीक बॉल पर अप्लाई कर लें, चाहे तो आप नोज़ पर कर लें, इनर कॉर्नर पर कर लें अपनी आइज़ के, और लिप्स के ऊपर भी कर सकते हैं ताकि आपके लिप कलर जो है वो हाईलाइट हो। बट मैंने जो है डार्क बोल्ड रेड लिप्स मैंने आज क्रिएट किए तो उसके लिए मुझे नीड नहीं थी। देन हम आ जाएंगे ब्लश पर, और ब्लश ये बहुत लाइट है इसलिए मैंने इसको डस्ट ऑफ नहीं किया, मैंने इसी तरह से अप्लाई कर लिया अपने चीक बॉल पर। ये मैट फॉर्म का ब्लश है। ओके, ये देखें। आई होप कि आपको makeup समझ आएगा, पसंद आएगा। makeup अगर पसंद आए तो वीडियो को तो लाजमी लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। देन हम आ जाएंगे अपने रेड लिप कलर पर, और ये मैंने जस्ट वन ग्लॉस अप्लाई किया है। मैंने इसके ऊपर कोई भी लिपस्टिक या शाइनर अप्लाई नहीं किया। अच्छा, ये ग्लॉस ऐसा है कि जब इसको अप्लाई करो तो आपको लगेगा ये ग्लॉसी है, बट ये वन सेकंड के बाद जो है टोटली मैट फॉर्म में चला जाता है और बहुत ही ज़बरदस्त और प्रोफेशनल लुक देता है। तो ये देख लीजिए आप मेरा फाइनल लुक। आई होप कि आपको एक कलर पसंद आएगा। पार्टी makeup लुक है, कैजुअल makeup है, सेल्फ makeup है, सेल्फ ग्रूमिंग के तौर पर भी कर सकते हैं। ये मेरा फाइनल लुक makeup का। आई होप कि आपको makeup जो है वो पसंद आया होगा। makeup अगर पसंद आए तो लाइक करें और वीडियो को जो है लाजमी अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को तो बिल्कुल ही सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलें जी, थोड़ा सा मैंने नेक पे भी अप्लाई कर लिया ताकि थोड़ा सेम सेम लगे। तो भाई सब लोग अपना ख्याल रखें, जब तक नेक्स्ट वीडियो नहीं आ जाती तब तक के लिए take care and bye bye. Channel को सब्सक्राइब करके जाइएगा। Okay, bye bye.